Welcome to our channel pharma lecture. So guys, कैसे हो आप सब? जैसा कि गाइस आपको मालूम है, हमने स्टार्ट किया था यूनिट फोर Physical pharmaceutics में और ये है लेक्चर टू। तो गाइस प्रीवियस वीडियो में हमने complexation के बारे में पढ़ा था जो कि टू मार्क्स का आता है और इसका क्लासिफिकेशन जो है वो सेवन मार्क्स का आता है। और इस वीडियो में हम पढ़ेंगे मेथड ऑफ एनालिसिस। जनरली नहीं आता बट अगर आ गया तो सेवन मार्क्स के अकॉर्डिंग आपको कितना लिखना है वो मैं आपको बता दूंगा। और protein binding जो कि मोस्ट ऑफ द टाइम आता है इस यूनिट से, जो कि है सेवन मार्क्स का। सो, अगर आपने हमारी पुरानी वीडियो को नहीं देखा है तो ऊपर जाके आई बटन में आप देख सकते हो। सो, वीडियो को करते हैं स्टार्ट और देखते हैं method of analysis. We generally estimate two parameters. तो इस, इस दौरान हम क्या करते हैं, दो पैरामीटर को हम लोग यहाँ पे एस्टिमेट करते हैं। फर्स्ट वन इज, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, स्टोइचियोमेट्री रेशियो ऑफ लाइगेंड्स और, और मैटर और डोनर एक्सेप्टर, और second one is stability constant of complex. तो कौन कौन से मेथड है, तो continuous method, distribution method, solubility method और पीएच टाइट्रेशन मेथड। तो इन चारों मेथड के बारे में वन बाय वन हम डिस्कस करेंगे। बहुत ही सिंपल वे में गाइस देखेंगे जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो समझने में। तो जो ये कंटिन्यूअस वेरिएशन जो ये मेथड है, इससे हम लोग कैसे पता करेंगे कि कॉम्प्लेक्स फॉर्म के लिए। सो, जो हमारा ये प्रोसेस है ये डिटरमाइन करता है स्टोइचियोमेट्री रेशियो ऑफ कॉम्प्लेक्स, जिसमें हम लोग एस्टिमेट करते हैं क्या एडिटिव प्रॉपर्टीज़ को। और ये एडिटिव प्रॉपर्टीज़ कौन कौन सी होती है, तो डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट हो गया और डिसोसिएशन कांस्टेंट और सॉल्युबिलिटी पीएच। तो ये तीन चीज़ें हो गई। तो अगर हम जैसे कि अगर हम दो कंपोनेंट लेते हैं आपस में एक और उसको आपस में हम लोग इंटरेक्ट करते हैं यानी मिक्स करते हैं, तब क्या होगा, तो उनकी जो हम लोग एडिटिव प्रॉपर्टीज़ है वो कैसे देखेंगे। तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, हमने दो यहाँ पे जैसे कि लिखा हुआ था, हमने दो यहाँ पे ले लिया ए प्लस बी कंपाउंड्स को, आपस में हमने इसको मिक्स किया। अगर कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन नहीं हुआ तो इनकी जो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है वो एडिटिव है। एडिटिव मतलब क्या हुआ, इन ए की और बी की सेम है, बट वहीं पे अगर complexation हुआ तो जो ए और बी की जो प्रॉपर्टीज़ है, फिजिकल प्रॉपर्टीज़, वो क्या है, डिफर है, यानी अलग अलग है। पीएच टाइट्रेशन, पीएच टाइट्रेशन मेथड में जनरली हम लोग पीएच को देखते हैं, पीएच चेंज हो रहा है कि नहीं। अगर हो, हो रहा है पीएच चेंज तो जो हमारा complexation है वो हुआ है, यानी कॉम्प्लेक्स फॉर्म हो रहा है। तो यहाँ पे जैसे कि एग्जांपल में देख सकते हो गाइस, और ये बहुत ज़्यादा रिलायबल मेथड है अगर हम स्टडी कर रहे हैं complexation के लिए। तो chelation of cupric ion by glycine. So यहाँ पे आप देख सकते हैं जैसे ग्लाइसिन हमने लिया और एन ए ओ एच लिया हमने, तो क्या हुआ कि जो हमारा यहाँ पे मीडियम था पीएच का वो बेसिक था, बट वही अगर हमने कॉपर को ऐड कर दिया तो क्या हुआ कि वहाँ पे जो हमारा पीएच था वो एसिडिक बन गया। डैट मीन्स जो कॉपर की वजह से यहाँ पे कॉम्प्लेक्स फॉर्म हुआ है।
आने की वजह से। सो ये हो गया। अब हम बात करते हैं डिस्ट्रीब्यूशन मेथड के बारे में। तो डिस्ट्रीब्यूशन मेथड में क्या बताया जा रहा है, this method describe the distribution of a solute. जो हमारा सॉल्यूट है वो डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है किसमें, दो इमिसिबल सॉल्वेंट में। इससे क्या डिटरमाइन हो रहा है, solubility constant for certain complexes, यानी कॉम्प्लेक्स फॉर्म। तो complexation ऑफ आयोडीन के साथ पोटेशियम आयोडाइड, एग्जाम्पल में लिख देना गाइस। बात करें सॉल्युबिलिटी मेथड के बारे में, तो इस मेथड में जो कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हो रहा है वो बेस्ड किसके बेस पे हो रहा है, तो जो हमारा ड्रग है और कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट के बेस पे। तो यहाँ पे जो आ, आप देख सकते हो गाइस एग्जांपल में, जो हमारा कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट है वो है कैफीन और जो हमारा ड्रग है वो पाबा। सो गाइस अगर हम पाबा और कैफीन को आपस में मिक्स करते हैं तो पाबा कैफीन कॉम्प्लेक्स। सो एक ग्राफ से मैंने आपको रिप्रेजेंट किया है, एक तरफ है मोलर कंसंट्रेशन ऑफ पाबा यानी जो हमारा ड्रग है, और एक तरफ मोलर कंसंट्रेशन ऑफ कैफीन मतलब कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट है। तो यहाँ पे चार हमें पॉइंट मिलते हैं। फर्स्ट पॉइंट में तो हम लोग जो कंसंट्रेशन है वो दोनों का डालते हैं, कॉम्प्लेक्सिंग एजेंट का और ड्रग का। तो आ, और जो हमारा बी पॉइंट है वहाँ पे सैचुरेटेड पॉइंट यानी दोनों का कंसंट्रेशन जो है वो सेम हो जाता है। और एट सी जो एक्सेस सॉलिड एसिड होता है वो कन्वर्ट हो जाता है किसमें, कॉम्प्लेक्स में, और लास्ट में हायर कॉम्प्लेक्सेस हो जाता है। सो यहाँ पे जो हमारा के है आ, इसको हम डिसोसिएशन कांस्टेंट भी बोलते हैं और इसको हम लोग सॉल्युबिलिटी कांस्टेंट भी बोलते हैं। तो यहाँ पे equal to concentration of PABA और कैफीन और नीचे में कंसंट्रेशन ऑफ पाबा और कैफीन। तो गाइस ये हो गया। अब हम protein binding के बारे में देख लेते हैं। Protein binding जैसा कि आपको गाइस मालूम है सेवन मार्क्स का आ रहा है, तो एकदम केयरफुल केयरफुली आपको सुनना है और आप नोट्स बनाना अभी से स्टार्ट कर दो ताकि आपको इस टॉपिक में दिक्कत ना हो। Protein binding, the phenomena of complex formation, जो कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन हो रहा है बिटवीन ड्रग और प्रोटीन का, इसी को तो बोलते हैं protein binding. Protein binding so आप समझ आ गए हो गाइस, फिनोमिना होता है जिसमें कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन होता है। कौन से कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन? ड्रग और प्रोटीन के बीच में। Binding of drug to protein, जो बाइंडिंग होता है ड्रग का प्रोटीन के साथ, ये रिवर्सिबल और इरिवर्सिबल दोनों होता है। जैसे कि गाइस अगर रिवर्सिबल बाइंडिंग हो रहा है, यानी रिवर्सिबल ड्रग का जो बाइंडिंग हो रहा है वो इन्वॉल्व करता है वीक केमिकल बॉन्ड, जैसे कि ionic, hydrophilic, van der Waals force. But वहीं पे अगर इरिवर्सिबल ड्रग बाइंडिंग हो रहा है तो वहाँ पे स्ट्रॉन्ग बॉन्ड होता है, फॉर्मेशन होता है और ये बहुत ही रेयर होता है। बट यहाँ पे जो बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है कोवेलेंट बॉन्डिंग हो रहा है। अगर हम ऑर्डर की बात करें जो ऑर्डर हो रहा है बाइंडिंग ऑफ ड्रग का, तो गाइस, जो मतलब जिस प्रोटीन का ज़्यादा एफिनिटी है कंबाइन करने का ड्रग के साथ वो पहले है, जैसे कि एल्बुमिन्स का सबसे ज़्यादा, उसके बाद अल्फा वन एसिड ग्लाइकोप्रोटीन, उसके बाद लिपोप्रोटीन, उसके बाद ग्लोबुलिन्स, यानी ये सबसे कम इसका एफिनिटी है और सबसे ज़्यादा एल्बुमिन्स का है। तो अब इसके हम लोग सिग्निफिकेंस के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला सिग्निफिकेंस है एब्जॉर्प्शन, तो देख लेते हैं कैसे। तो protein binding disturb absorption equilibrium, मतलब क्या हुआ कि ये एब्जॉर्प्शन को डिस्टर्ब करता है यानी रोकता है, स्टॉप कर देता है। बिकॉज, uh, uh, जो हम लोग कभी पॉइजन गलती से चला जाता है तो उसको एब्जॉर्ब करने में रोकने का काम। सो गाइस अब हम सेकंड देख लेते हैं सिग्निफिकेंस जो है डिस्ट्रीब्यूशन। डिस्ट्रीब्यूशन में क्या बताया जा रहा है, जो protein binding है वो डिक्रीज कर देता है डिस्ट्रीब्यूशन ड्रग का, जिसकी वजह से जो प्रोटीन बाउंड हुआ है ड्रग के साथ आपस में कॉम्बाइन हुए हैं, ये डजेंट क्रॉस, मतलब कि ये क्रॉस ना कर पाए ब्लड ब्रेन बैरियर और placental barrier. Third one is elimination. Elimination का जनरली आपको मालूम है, एलिमिनेट कर देना। तो इसमें क्या होता है कि जो protein binding है वो प्रिवेंट करता है entry of drug to the liver और ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन, यानी यहाँ से एंट्री जाने से प्रिवेंट करना यानी रोकना। सो, अगर अ, कोई भी ड्रग जाता है, जैसे अनबाउंड ड्रग जो प्रोटीन के साथ बाइंड नहीं है, वो जनरली कैपेबल होते हैं एलिमिनेट होने के लिए, वो एलिमिनेट हो जाते हैं वहाँ से। अब हम बात करते हैं factor affecting protein binding. Seven marks में है तो ये भी आपको लिखना ही होगा, क्वेश्चन में मेंशन नहीं किया है बट फिर भी आपको लिखना होगा। मैं आपको क्वेश्चन पेपर भी दिखा दूंगा कि ये किस टाइप से पूछा गया है। So first one is physico chemical properties of drug. तो फर्स्ट, uh, इसमें जो पॉइंट बताया गया है ये बताया जा रहा है कि जो फिजिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज पे भी जो ड्रग है वो डिपेंड करता है बाइंडिंग एफिनिटी को। अगर हम इंक्रीज कर दें लिपोफिलिक ऑफ ड्रग का, तो जितना ज़्यादा लिपोफिलिक होगा हमारा ड्रग उतना इजीली और उतना जल्दी बाइंडिंग हो पाएगा प्रोटीन के साथ। Second one is affinity of drug for binding compound. इसमें क्या है कि एग्जांपल अगर हम माने डाइजॉक्सिन का, तो इस इसके पास लाइक ज़्यादा एफिनिटी है कि ये आ, उस प्रोटीन के साथ कॉम्बाइन कर पाए जो कार्डियक मसल है as compare to skeletal muscle proteins. और एक पॉइंट और है, देख लेते हैं। सो गाइस जैसे कि आप ये लास्ट पॉइंट देख सकते हो, कंसंट्रेशन ऑफ ड्रग सिंपल से लिखा हुआ है, alternation in the concentration of drug, concentration of drug change कर देने से as well as the protein molecule cause alteration, ये भी अल्टरेशन कॉज करेंगे in the protein binding.
जो प्रोटीन का मॉलिक्यूल है वो। और अगर हम जैसे कि यहाँ पे लिखा गया है अल्टरनेशन ऑफ कंसंट्रेशन, अगर हम कम या ज़्यादा ही तो होगा, अगर कम कर देंगे लो कंसंट्रेशन पे तो जो बहुत ज़्यादा ड्रग्स होते हैं, most of the drug are bound easily to protein. But अगर हाई कंसंट्रेशन की बात करें तो ड्रग है वो फ्री हो जाते हैं, मतलब बाइंड नहीं कर पाते हैं प्रोटीन से, protein binding नहीं कर पाते हैं due to limited number of binding site on protein. तो गाइस ये होता है कंप्लीट, और आपको मैं क्वेश्चन पेपर दिखा देता हूँ। सो गाइस जैसे कि आप ये देख सकते हैं यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया डिस्कस protein binding, जो कि ये जनरली, अ, यहाँ पे आप देख सकते हो सेवन मार्क्स में पूछा गया है। आपको इनमें से कोई सा फाइव अटेंड करना है और सेवन मार्क्स में है, तो गाइस आप ये क्वेश्चन को छोड़ नहीं सकते हो और ये ऑलवेज आता रहता है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और आपको जो नोट्स वोट्स चाहिए होगा वो सब के सब नीचे डिस्क्रिप्शन में है, एक बार डिस्क्रिप्शन में जाके चेक कर लो और लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thanks for watching our video.